Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ toast paie की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने स्प्रिंग ऑनियन ले लिया है और इसे चॉप करेंगे। अब मैंने यहाँ थोड़ा सा धनिया का पत्ता भी ले लिया है, इसे भी रफली चॉप कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप करेंगे। ये toast paie इतनी टेस्टी बनके तैयार होती है, जब आप इसे बनाएंगे, इसे ट्राई करेंगे, फिर आपको पता चलेगा ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती है। यहाँ पे मैंने आधा कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च ले लिया है, इसे भी चॉप कर लेंगे। इन सारे सब्जियों को ऐसे चॉप कर लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में। आप इसे Ramzan भी स्टार्ट होने वाला है, इसमें भी आप बना के इसे खा सकते हैं और इवनिंग के समय भी आप इसे चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे सब्जियों को एक बाउल में डाल दिया है। अब इसे साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने ये चार बॉयल एग ले लिया है, इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दो ही एग का इस्तेमाल किया है। अगर आपको इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो आप चार एग भी ले सकते हैं। ये स्नैक इतनी जल्दी बन के तैयार होती है। आप इसे अगर आपके घर कोई गेस्ट आए तो आप इसे फटाफट बना के तैयार कर सकते हैं। इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। यहाँ पर मैंने दो टेबलस्पून कॉर्न ले लिया है, इसे भी दो टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसे उसी बाउल में फिर डाल देंगे। इसे डालने के बाद अब मैंने यहाँ पे कुछ मसाले डाले हैं। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच ऑरिगेनो, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, एक छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच ब्लैक पेपर, ये दो चम्मच ये ग्रेटेड मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, इसे भी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून मेयोनीज लिया है, ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो इसे डाल सकते हैं। इसकी जगह पे आप मेल्टेड चीज़ भी ले सकते हैं। अब इसे डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे।
अब इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पे मैंने, अब यहाँ पे मैंने छः bread ले लिया है। अब इसे हमें दोनों तरफ़ से दबाते हुए रोल कर लेना है। हमें इसे दोनों तरफ़ से अच्छे से दबाते हुए रोल करना है। अब इसे यहाँ पे मैंने राउंड शेप में कट कर लिया है।
अगर आप इसे अच्छे से दबाते हुए रोल नहीं करेंगे तो जब आप इसमें स्टफिंग भरेंगे तो ये फटने लगेगा। तो इसलिए हमें इसे दबाते हुए रोल करना है।
अब ऐसे ही मैंने ये दूसरे bread को भी ऐसे दबा के रोल कर लिया है और इसे राउंड शेप में कट कर लेंगे।
मैंने यहाँ पे सारे bread को ऐसे कट करके रख लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक एग को तोड़ के एक बाउल में डाल लिया है।
और अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर। आप यहाँ पे बस रेड चिल्ली पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे जो मिक्सचर बना के रखी थी, अब इसे bread में डाल देंगे और इसके पूरे किनारों में पानी लगाते हुए इसे कवर कर लेना है। बिल्कुल दबाते हुए, नहीं तो ये फट जाएगा। ये देखिए, ये मैंने जैसे दबाते हुए इसको सील कर लिया है, बस वैसे ही आपको भी करना है। और यहाँ पे मैंने सारे bread को बना के तैयार कर लिया। अब इसे बेक कर लेंगे। यहाँ पे मैंने इसे बेक करने के लिए यहाँ सादे कागज़ को ऐसे तेल से ग्रीस कर लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे ये सारे Toast को रख दिया है और इसके ऊपर जो अंडे का जो घोल बना के रखी थी, ये इसको लगा देंगे। अब मैंने इसके ऊपर ये ग्रेटेड मोजरेला चीज़ डाली है और इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया का पत्ता इसको भी इसके ऊपर डाल देंगे और इसे माइक्रोवेव में 180 डिग्री सेल्सियस पर 15 मिनट के लिए इसे बेक कर लेंगे। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप इसे गैस पे बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए जब तक चीज़ मेल्ट हो जाए तब तक ही पका लेना है। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.